Hello everyone, welcome to my youtube channel. So friends, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो यहाँ पे आप लोग जानते हैं कि महाशिवरात्रि आने वाली है, तो सोचा एक छोटा सा वीडियो शेयर कर लूँ जो कि आप उस टाइम Makeup क्रिएट कर सकते हैं। कोई भी पार्टी फंक्शन जैसे आजकल प्रेशर चल रहा है, तो आप इस टाइम भी आराम से इसको ईजिली इस Makeup को क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ टोनर, जो कि आप लोगों को पता है Makeup करने से पहले सबसे पहले हमारे स्किन पे लगाया जाता है टोनर, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है हमारे Makeup के लिए। तो यहाँ पे हम टोनर अप्लाई करेंगे, आप अपने स्किन के अकॉर्डिंग कोई सा भी यूज़ करिएगा। मैं यहाँ पे ले रही हूँ गुड वाइब्स का रोज़ टोनर। इसके बाद मैं दो मिनट सूखने के बाद यहाँ पे यूज़ करूँगी सीरम, जो कि है डॉट एंड की का सीरम। तो आप अपनी स्किन के अकॉर्डिंग ना कोई सा भी सीरम ले लेना, ठीक है। तो यहाँ पे गुड वाइब्स के प्रोडक्ट भी यूज फेवरेट होते हैं, तो मैं उसको भी यूज़ करती हूँ, बट आज मैं डॉट एंड की का यूज़ कर रही हूँ। इसको दो मिनट सूखने के बाद हम यहाँ पे यूज़ करेंगे मॉइस्चराइज़र। तो मेरी ऑयली स्किन है तो मैं ये वाला मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ। तो ऑयली स्किन वाले ना ज़्यादा पपाया सीरम यूज़ कर सकते हैं। गुड वाइब्स का पपाया सीरम आता है, वो भी काफ़ी अच्छा है। तो आप अपनी स्किन के अकॉर्डिंग कोई सा भी सीरम यूज़ कीजिएगा। उसके बाद मॉइस्चराइज़र, फिर इसके बाद आता है हमारी स्किन प्रेप हो जाने के बाद प्राइमर की बारी, क्योंकि प्राइमर ही एक ऐसी प्रोडक्ट है जो कि हमारे Makeup को लॉन्ग लास्टिंग रखता है। तो यहाँ पे मैं एन वाई बी का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ, जो कि मैं शायद सेकंड या थर्ड टाइम यूज़ कर रही हूँ इसको। तो एन वाई बी का प्राइमर भी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। तो इसको अप्लाई करने के बाद अब मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी कलर करेक्टर, जो कि आप लोग देख सकते हैं इसमें काफ़ी ज़्यादा शेड है। ये देखिए कम से कम चार पाँच शेड तो हैं। तो इसमें से मैं ऑरेंज को लूँगी, ऑरेंज को ना अपने यहाँ पे डार्क सर्कल पे अप्लाई करूँ। आप लोग देख सकते हैं कितने ज़्यादा डिफरेंट लग रहा है दोनों में। तो यहाँ पे मैं ऑरेंज शेड अप्लाई करूँगी अपने डार्क सर्कल पे। देन इसके बाद मैंने यहाँ पे इसमें से ना कंसीलर भी लिया, क्योंकि इसमें कंसीलर भी है। तो जहाँ जहाँ पे मेरे फेस पे ना काफ़ी ज़्यादा तिल हैं, तो तिल तो आप लोग जानते होंगे, तो ब्लैक तिल ना साफ दिखते हैं, तो मेरे फेस पे तिल हैं बहुत, तो मैं वहाँ इस उनको हाइड कर रही हूँ, ठीक है। तो इनको हाइड करने के बाद मैं इसको ना ब्रशेस की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। तो यहाँ पे ये ब्लेंड हो जाएगा। देन उसके बाद मैंने यहाँ पे फाउंडेशन अप्लाई कर लिया। फाउंडेशन मैंने लिया है फिटमी का फाउंडेशन। मैं ज़्यादातर फिटमी का फाउंडेशन यूज़ करती हूँ क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है ये वाला फाउंडेशन, लॉन्ग लास्टिंग रखता है हमारे Makeup को। तो इसके बाद मैं यूज़ करूँगी फिटमी के फाउंडेशन जो था, इसको सेट करने के लिए यहाँ पे मैं फिटमी का कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ करूँगी। इसको अच्छे से यूज़ कर लेंगे हम अपने फेस पे, ताकि कि जो हमने फाउंडेशन लगाया है ना वो और अच्छे से सेट हो जाए, ठीक है। क्योंकि फाउंडेशन के बाद कॉम्पैक्ट लगाना तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जो हमारे Makeup को सेट रखता है। सो friends, अब हम यहाँ पे आईब्रो को फील करेंगे। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ स्विस ब्यूटी का आईब्रो पैलेट, जिसमें थ्री शेड है, वन वैक्स है, एक छोटा सा ब्रश है, आप लोग देख सकते हैं। सबसे पहले मैंने वैक्स अप्लाई कर लिया। उसके बाद आप आपको जो शेड चाहिए आप वो ले लीजिए और अपने आईब्रो को सेट कर लीजिए। मैंने यहाँ पे ग्रे शेड लिया, अपने आईब्रो को फील करने लग गई हूँ। उसके बाद मैं ब्रशेस की हेल्प से इसको अच्छे से सेट कर लूँगी।
देन इसके बाद अब हम अब हम यहाँ पे यूज़ करेंगे एन वाई बी का कॉन्टोर। तो यहाँ पे मैं स्टिक को थोड़ा छोटा रखूँगी, नहीं तो टूट जाएगी। तो यहाँ पे मैं कॉन्टोर अप्लाई कर रही हूँ अपने फेस के दोनों साइड। फिर इसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड करने के बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ नीचे से कॉम्पैक्ट पाउडर। तो इसको अच्छे से सेट होने के बाद अब हम यहाँ पे लेंगे एन वाई बी का ब्लश, जो कि मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। जितना ब्लश लगाओ ना उतना ज़्यादा अच्छा लगता है यार मुझे। तो ब्लश लगाने के बाद अब हम यहाँ पे यूज़ करेंगे कंसीलर, क्योंकि हमको यूज़ करना है आई शेडो, और आई शेडो से पहले तो कंसीलर लगाना ही ज़रूरी है। तो कंसीलर लगाएंगे, इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे आज सिर्फ एक ही शेड यूज़ करूँगी। आज आज मैंने लिया है pink shade, light pink shade, इसको ही अप्लाई करूँगी अपने आइज़ पे और कोई भी शेड अप्लाई नहीं कर रही हूँ मैं। तो आप लोग देख सकते हैं ब्रशेस की हेल्प से मैं कैसे इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। तो एक आइज़ पे लिया, आपको ज़्यादा मतलब ज़्यादा प्रोडक्ट उठा के नहीं लेना है, हल्का सा लीजिए, फिर इसके बाद अच्छे से इसको ब्लेंड कीजिए, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पे आइज़ के नीचे यहाँ पे कंसीलर अप्लाई करूँ ताकि जो डार्क सर्कल है वो और अच्छे से छिप जाए। देन इसके बाद अब हम यहाँ पे लेंगे रेड हाईलाइटर, जो कि एन वाई बी का हाईलाइटर आप लोग देख सकते हैं। इसकी पिगमेंटेशन देखिए आप, ये देखिए, वाह कितनी अमेजिंग है। हल्का सा हाथ में प्रेस करो, देन आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं ब्रशेस की हेल्प से हाईलाइटर को अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। इसके बाद हम यूज़ करेंगे यहाँ पे मस्कारा। तो लाइनर मैं अप्लाई नहीं करूँ क्योंकि लाइनर मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है। देन इसके बाद हम यहाँ पे यूज़ करेंगे लिपस्टिक, जो कि मैंने स्विस ब्यूटी के लिप पैलेट से यूज़ किया है। देन इसके बाद हम अपने Makeup को सेट करेंगे फिक्सर से। तो यहाँ पे मेरा Makeup ना कंप्लीट हो चुका है। सो friends, कैसा लगा आपको Makeup प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना एंड लाइक share सब्सक्राइब।